पाठ का शीर्षक है रानी दुर्गावती। यह शौर्य कथा आचार्य महावीर प्रसाद द्वारा रचित है। इस कथा में वीरांगना रानी दुर्गावती के शौर्य और स्वाभिमान को दर्शाया गया है। इस पाठ के माध्यम से हम लोग रानी दुर्गावती की वीरता के बारे में जानेंगे। यह उस समय की बात है जब शहंशाह अकबर के ध्वज तले मुगल साम्राज्य अपनी जड़ें पूरे भारत में फैला रहा था। बहुत से हिंदू राजाओं ने उनके सामने घुटने टेक दिए थे। अब अकबर की नज़र रानी दुर्गावती के राज्य गढ़मंडल पर थी, परंतु यह बहादुर नारी अकबर की अवहेलना करते हुए निडरतापूर्वक अपने राज्य को बखूबी संभाल रही थी। यह हमारे देश की वो वीरांगना थी जिन्होंने अपने राज्य की रक्षा के लिए मुगलों से युद्ध कर वीरगति को प्राप्त हो गई। वे बहुत ही बहादुर और साहसी महिला थी, जिन्होंने अपने पति की मृत्यु के बाद न केवल उनका राज्य संभाला, बल्कि कई लड़ाइयाँ भी लड़ी। अब दुर्गावती के बारे में जानते हैं। दुर्गावती कन्नौज के राजा चंदन राय की पुत्री थी। जब वह विवाह के योग्य हुई, तब उनके पिता ने उनके विवाह के लिए राजपूत राजाओं के राजकुमारों में से अपनी पुत्री के लिए योग्य वर की तलाश शुरू कर दी। परंतु दुर्गावती गढ़मंडल के स्वामी दलपति शाह की वीरता पर मुग्ध थी। उन्हीं से शादी करना चाहती थी, किंतु उनके राजपूत न होने के कारण रानी के पिता को यह स्वीकार न था। जब यह समाचार दलपति शाह ने सुना, तब उसने अपने बाहुबल से दुर्गावती को प्राप्त करना चाहा। चंदन राय और दलपति शाह में घोर संग्राम अर्थात युद्ध हुआ। अंत में विजय दलपति शाह को प्राप्त हुई। अंततः गढ़मंडल में पहुंचकर दुर्गावती और दलपति शाह का विवाह संपन्न हुआ। कुछ समय बाद उनके एक पुत्र उत्पन्न हुआ, जिसका नाम वीर नारायण रखा गया। जिस समय वीर नारायण केवल तीन वर्ष का था, उसी समय दलपति शाह की मृत्यु हो गई। अब सत्ता की बागडोर दुर्गावती अपने हाथों में ले ली। वे प्रजा के सुख दुख का खूब ध्यान रखती थी और ये भी जानती थी कि किसी न किसी समय मुगल सम्राट की दृष्टि उनके राज्य गढ़मंडल पर अवश्य पड़ेगी। इसलिए वे अपनी सेना को अधिक से अधिक सुसज्जित करती रहती थी।
और जिस बात का डर था वही हुआ। अकबर ने आसफ खान नामक एक सरदार को गढ़मंडल पर चढ़ाई करने की आज्ञा दी। रानी दुर्गावती को जब यह समाचार मिला तो वे तनिक भी भयभीत नहीं हुई। सिंहनी के समान क्रोधित होकर उन्होंने अपने छतृत्व का परिचय दिया। ये भी जानती थी सम्राट अकबर के सामने उसकी जीत निश्चित नहीं है, फिर भी युद्ध के मैदान में प्राण देना ज़्यादा उचित समझा। रानी की दृढ़ संकल्प को देखकर प्रजा भी उनके साथ थी। इस तरह आठ हज़ार घुड़सवार उपस्थित हुए और रानी दुर्गावती अपनी सेना सहित युद्ध भूमि में उतर पड़ी। उधर दूसरी तरफ़ आसफ खान को यह पूर्ण विश्वास था कि जीत उसी की होगी। ऐसा सोचकर उसने केवल पाँच हज़ार घुड़सवार अपने साथ लाए। युद्ध के मैदान का नज़ारा कुछ और था। रानी और उनके सैनिक उत्साहित होकर शत्रुओं पर टूट पड़े और अंततः आसफ खां को मुँह की खानी पड़ी। आसफ खान युद्ध के मैदान से भाग खड़े हुए। यह खबर सुनकर अकबर बहुत लज्जित हुआ। उसने डेढ़ वर्ष के बाद अपनी विशाल सेना के साथ फिर से आसफ खान के द्वारा गढ़मंडल पर चढ़ाई करने की आज्ञा दे दी। इस बार भी रानी दुर्गावती और उसके सैनिक युद्ध की युद्ध के मैदान में डटे रहे और फिर से आसफ खां को हार का सामना करना पड़ा। इस बार आसफ खां ने अकबर को अपना मुँह दिखाना उचित न समझा, इसलिए उसने कूटनीति का मार्ग अपनाया, जिससे रानी के सैनिकों में फूट पड़ गई और रानी को यह विश्वास हो गया कि अब उसकी जीत निश्चित नहीं है। फिर भी वे युद्ध करने से पीछे नहीं हटी। इस बार आसफ की सेना असंख्य थी। युद्ध के दौरान उनका चौदह वर्षीय वीर पुत्र वीर गति को प्राप्त की। यह देखकर भी दुर्गावती विचलित नहीं हुई। अंत में दुश्मनों द्वारा पकड़े जाने के भय से अपने ही तलवार द्वारा अपने प्राणों का अंत कर लिया। इस तरह उन्होंने अपने प्राणों की बलि दे दी, परंतु देश के सम्मान पर आँच नहीं आने दी। रानी दुर्गावती के साहस और बलिदान की गाथा भारतीय नारियों के लिए प्रेरणा स्रोत है। इस पाठ के माध्यम से आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी यही स्पष्ट करना चाहते हैं कि राष्ट्र की रक्षा अपने प्राणों की आहुति देकर भी करनी चाहिए। धन्यवाद।